जय जय रघुवीर। हमने हमने लास्ट दो पार्ट में चार श्लोकों का संदर्भ सहित भावार्थ देखा। अभी ये पांचवा और छठे श्लोक का हम भावार्थ देखेंगे। पांचवा श्लोक ऐसा है कि मना पाप संकल्प मना पाप संकल्प सोडोनि द्यावा, मना सत्य संकल्प जीवी धरावा, मना कल्पना ते नको विषयांची, विकारे धडे हो जनी सर्वचीची। जय जय रघुवीर समर्थ। मना पाप संकल्प सोडोनि द्यावा। यह खुद ही हमको बताता बताता है कि अब हम हमारे मन से ऐसे संकल्प करने चाहिए जो कल्याण हो हेतु हो, जिसमें कोई स्वार्थ ना हो, जो परमार्थ हेतु हो, जिससे सबका कल्याण हो। इसका ही मतलब मना पाप संकल्प सोडून द्यावा। श्री राम ऐसे करे कि जो अच्छे संकल्प है वो ही हमारे मन में आए और जो संकल्प अच्छे नहीं है, जैसे पाप का संकल्प, उनसे हमें दूर रखे। मना सत्य संकल्प जीवी धरावा। पहले हमने देखा पाप संकल्प, अभी सत्य संकल्प। सत्य संकल्प ऐसे होते हैं कि ऐसे संकल्प, ऐसे विचार जिससे दूसरों का भला हो, जिस संकल्प में स्वार्थ ना हो, दूसरों के हेतु अच्छी करने की भावना हो। यही इस पंक्ति का अर्थ है। मना कल्पना ते नको विषयांची। मेरे मन ऐसी कल्पना मत कर कि जिससे मेरा मन कुछ और सोचने लगे, मेरे मन में कुछ और विचार आने लगे। जो जो मेरे मन में ऐसे विचार हो जो स्वार्थ रहित हो, जिससे दूसरों का भला हो, ऐसे कल्याणकारी विचार मेरे मन में आए। और जो बुरे विचार है, मतलब स्वार्थ युक्त विचार, दूसरों का भला न चिंतने का विचार, इन सबसे प्रभु श्री राम मुझे दूर रखे।
यही इसकी विकारे घड़े हो जनी सर्वचीची। मतलब मेरे मन में और मुझमें ऐसे विकार विकार का मतलब रोग होता है या दुर्गुण होते हैं जिसको हम विकार कहते हैं। तो मेरे मन में ऐसे विकार ना हो, प्रभु श्री राम मेरे मन को उस विकारों से दूर रखे जो खुद का हित चाहते हैं, दूसरों का अहित चाहते हैं, जिसमें कपट की भावना हो। और ऐसे सब करने से मेरी जन में निंदा हो, नादस्ती हो। तो प्रभु श्री राम इन सब विकारों से मुझे दूर रखे और मेरे मन को सद्बुद्धि दे। जय जय रघुवीर समर्थ श्री राम, जय राम, जय जय राम।